हेलो एवरीवन, आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो हम लोग UGC net JRF का कर रहे हैं क्लास, और UGC net JRF का पेपर वन, जिसका unit number one teaching aptitude का ऑलरेडी तीन लेक्चर अपलोड हो चुका है, उसको जाके प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्या पढ़ने वाले हैं? वेरिएबल्स ऑफ टीचिंग, कि टीचिंग में कितने वेरिएबल्स होते हैं। जब भी टीचिंग प्रोसेस होता है वो एक प्रोसेस है। टीच में क्या लगा? आईएनजी, तो ये एक प्रोसेस है जिसमें कई सारे पार्टिसिपेंट होते हैं, तब मिला करके एक टीचिंग प्रोसेस कंप्लीट होता है। तो पहला पार्टिसिपेंट कौन होते हैं? होते हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल, जिसको बोलते हैं टीचर। ध्यान रखिएगा, जो टीचर होता है वो क्या होता है? Independent variable. एग्जाम में पूछ सकता है which of the following is independent variables in teaching process. तो एक हो गया आपका टीचर हो जाता है जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है। एक होता है स्टूडेंट, जिसको क्या बोला जाता है? डिपेंडेंट वेरिएबल बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Dependent variable. इसके बाद थर्ड होता है इंटरवेनिंग वेरिएबल्स या करिकुलम, जिसको बोलते हैं इन्वायरमेंट। ध्यान रखिएगा, यही तीन लोग मिल करके टीचिंग प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। अब टीचर को क्यों इंडिपेंडेंट वेरिएबल बोला गया है, ध्यान से समझिएगा। क्योंकि टीचर जो पढ़ाएगा वही स्टूडेंट सीखेगा। जैसे डिमांड और सप्लाई का कॉज और रिलेशनशिप पता है ना, कि जो प्राइस होता है वो इंडिपेंडेंट होता है और डिमांड होता है वो डिपेंडेंट होता है। जब प्राइस जैसे जैसे मूव करेगा, बढ़ेगा या घटेगा, उसके हिसाब से डिमांड भी घटेगा या बढ़ेगा। वैसे ही यहाँ पर टीचर इंडिपेंडेंट है, इसलिए क्योंकि जैसा टीचर पढ़ाएगा वैसा ही स्टूडेंट पढ़ेगा, जैसा टीचर मोटिवेट करेगा, टीचर के ऊपर डिपेंड है स्टूडेंट, इसीलिए इसको बोला गया है डिपेंडेंट वेरिएबल स्टूडेंट को। आया समझ में? और जब भी टीचिंग हम लोग करेंगे तो टीचिंग में कई सारे पार्ट्स इन्वॉल्व होंगे, जैसे बुक होगा, कॉपी, किताब, पेन, टीचिंग इन्वायरमेंट है ना, करिकुलम, सिलेबस, ये सब क्या है, एक टीचिंग प्रोसेस का एक इंटरवेनिंग वेरिएबल है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है, तो तीनों को याद रखिएगा। इसके बाद मॉडल्स ऑफ टीचिंग तो हम पिछले क्लास में बात कर चुके थे। टीचर सेंटर्ड और स्टूडेंट सेंटर भी देखे थे हम लोग, यहाँ पर थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। टीचर, देखिए दो अप्रोचेज होता है टीचिंग करने का। दो अप्रोचेज में क्या होगा, एक होगा टीचर सेंटर्ड अप्रोच और दूसरा होगा student centred approach. Teacher centred approach में क्या होता है कि वो टीचर सेंटर में रहता है, यानी टीचर के ऊपर everything is depending upon teacher, सब कुछ किसके ऊपर डिपेंड होता है, टीचर के ऊपर। टीचर जैसा चाहेगा वैसा पढ़ाएगा, जब चाहेगा वैसा पढ़ाएगा।
तो ये अथॉरिटेरियन होता है, फॉर्मल अथॉरिटी होता है, एक्सपर्ट इसमें टीचर होता है, पर्सनल मॉडल होता है, पर्सनलाइज टीचिंग होता है, टीचर के ऊपर सब कुछ है, है ना। और स्टूडेंट सेंटर्ड अप्रोच में क्या होता है, इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग होता है। इसमें फैसिलिटेटर होता है, पर्सनल मॉडल, डेलीगेटर होता है, फैसिलिटेटर होता है, यानी स्टूडेंट के अकॉर्डिंग टीचर टीच करेगा स्टूडेंट को। जैसा स्टूडेंट पसंद करेंगे पढ़ना वैसा ही पढ़ाया जाएगा, जब पढ़ना पसंद करेंगे तब पढ़ाया जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका स्टूडेंट सेंटर्ड, यानी मेन सेंटर है, मेन अथॉरिटी में स्टूडेंट है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर है कि टीचर सेंटर्ड ओरिएंटेड में क्या होता है, इम्पार्टिंग इंफॉर्मेशन और ट्रांसमिटिंग स्ट्रक्चर्ड नॉलेज, यानी स्ट्रक्चर्ड नॉलेज बेसिकली ये सब कहाँ पे काम आता है, जो प्राइमरी एजुकेशन होता है ना वहाँ पर काम आता है कि टीचर मेन सेंटर में होता है, स्टूडेंट को वो जो नॉलेज देता है स्टूडेंट वही नॉलेज गेन करते हैं, क्वेश्चन वगैरह ज़्यादा नहीं पूछते हैं। लेकिन स्टूडेंट सेंटर में क्या होता है, लर्निंग ओरिएंटेड होता है। और यहाँ पर क्या होता है, टीचर सेंटर में कंटेंट ओरिएंटेड होता है, लेकिन लर्निंग ओरिएंटेड किसमें होता है, अगर आपसे सवाल पूछे तो क्या जवाब दीजिएगा, लर्निंग होता है स्टूडेंट सेंटर में, और कंटेंट ओरिएंटेड टीचिंग कहाँ होता है, टीचर सेंटर में। याद रखिएगा, एक की कीवर्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो स्टूडेंट सेंटर में लर्निंग ओरिएंटेड होता है, खुद लर्न करना चाहता है स्टूडेंट, और जैसा जो कंटेंट पढ़ना चाहता है वही टीचर उसको पढ़ाएगा, फैसिलिटेट करेगा। अब एक सवाल आप लोगों से पूछते हैं, which classroom do you have, teacher centred या स्टूडेंट ड्राइवन या स्टूडेंट सेंटर। स्टूडेंट सेंटर और टीचर सेंटर। टीचर सेंटर में क्या होता है, प्लान टॉपिक, यानी टीचर जब भी क्लास में आएगा वो ऑलरेडी अपना टॉपिक प्लान करके लाएगा कि हमको क्या प्लान करना है, क्या पढ़ाना है। राइट लेसन प्लान, वो पहले से सब कुछ रिटर्न है कि वो क्या पढ़ाएगा, वही कंटेंट को डिलीवर करेगा। असाइन करेगा एक्टिविटी कि क्या होमवर्क रहेगा, क्या एक्टिविटी करके घर से लाना है, और स्टूडेंट को खुद वो असेस करेगा। तो क्या हुआ, सब कुछ डिपेंड किया यहाँ पर टीचर के ऊपर। अब स्टूडेंट ड्रिवन में क्या होता है, पार्टनर्स इन प्लानिंग, यानी अकेला वो प्लान नहीं कर सकता है टीचर, स्टूडेंट को पार्टिसिपेट करके ही तब वो प्लान करेगा। जब तक स्टूडेंट एग्री नहीं होंगे वो टीचर नहीं टीच करेगा। Choice of depth and scope of topics, जो टॉपिक होगा वो वाइड होगा और दोनों लोग मिल के, यानी स्टूडेंट और टीचर मिल के डिसाइड करेंगे क्या पढ़ना है और क्या पढ़ाना है। जैसे मान लीजिए पीएचडी करते हैं तो पीएचडी में क्या होता है, जो टॉपिक का सिलेक्शन होता है, जिसे आप नेट करके पीएचडी कीजिएगा तो आपका जो टॉपिक का सिलेक्शन होगा उसमें सब लोगों का योगदान रहेगा, सब लोग मिल के चॉइस करके तब सेलेक्ट करेंगे। Choice of how they will learn, student के ऊपर चॉइस रहता है कि वो कैसे लर्न करना चाहते हैं। Take responsibility to learn, responsibility भी लेते हैं। सेल्फ पीयर क्लासरूम स्टडी होता है, वो फील्ड वर्क भी होता है, ग्रुप स्टडी भी होता है इसमें, तो सब लोग मिल करके पढ़ने का काम करते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर नॉलेज और एक्सपीरियंस फिर टीचर है, और टीचर के पास क्या रहता है, नॉलेज भी रहता है, एक्सपीरियंस भी रहता है, और वो जा कर के क्लासरूम में टीच करता है, क्लास ऑफ स्टूडेंट रहता है। ये क्या हो गया, टीचर सेंटर्ड लर्निंग हो गया। एग्जाम्पल दिया हुआ है। यहाँ पर क्या है, नॉलेज तो है लेकिन टीचर्स भी रहेंगे और इंडिविजुअल एंड कोलाबरेटिंग स्टूडेंट्स भी रहेंगे, यानी सभी स्टूडेंट और टीचर मिल करके पढ़ने और पढ़ाने का काम करेंगे। इस प्रोसेस में कोई अकेला एक व्यक्ति नहीं पढ़ेगा पढ़ाएगा, है ना। और एक आप लोगों से सवाल पूछते हैं या आप लोगों को बता देना चाहते हैं, जो टीचर सेंटर्ड होता है ना वो जनरली प्राइमरी एजुकेशन में होता है, लेकिन नॉलेज या जो स्टूडेंट सेंटर्ड लर्निंग होता है वो कॉलेज एज यूनिवर्सिटी यानी ग्रेजुएशन, पीजी, पीएचडी, एमबीए ये सब में होता है आपका स्टूडेंट सेंटर्ड लर्निंग। अब टीचर सेंटर में आइए देख लेते हैं इसमें क्या है। In teacher centred education students put all of their focus on the teacher. Main centred में कौन रहेगा, टीचर। सभी स्टूडेंट का फोकस किस पे रहेगा, टीचर के ऊपर। You talk and the students exclusively listen. Exclusively यानी अगर आप टीच करोगे स्टूडेंट को तो स्टूडेंट एक्सक्लूसिवली वो क्या करेंगे, लिसन करेंगे, खाली आपको सुनेंगे, आपसे क्वेश्चनिंग ज़्यादा नहीं करते हैं। और ये सब कहाँ पे होता है, प्राइमरी एजुकेशन में। During activities students work alone and collaboration is discouraged. मतलब कि स्टूडेंट अकेला अकेला सब काम करते हैं, कोलाबोरेशन ग्रुप के साथ स्टडी नहीं होता इसमें, है ना। नेक्स्ट, अब है इसमें होता क्या है, ये भी देख लेते हैं और क्या क्या होता है। इसमें फॉर्मल अथॉरिटी होता है। Formal authority, teachers are in position of power and authority. बार बार वही पॉइंट रिपीट कर रहे हैं, बट इसको अच्छे से समझिएगा। Knowledge and status over their students. Classroom management styles are traditional and focus on rules and expectation. Teacher को पता है कब कितना पढ़ाना है, कितने क्लास में क्या कंप्लीट करना है, कितने लेक्चर में सिलेबस कंप्लीट करना है, कितना दिन कॉलेज स्कूल छुट्टी होने वाला है, कितने दिन में कंप्लीट करना, सारा चीज़ पहले ही से वो डिसाइड कर लिया है और उसी के अकॉर्डिंग लेक्चर डिलीवर करेगा। कोई डाउट वगैरह स्टूडेंट से नहीं लेगा, ग्रुप स्टडी वगैरह उतना इनकरेज नहीं करेगा बल्कि डिस्करेज करेगा। Expert teachers are in possession of all knowledge and expertise within the classroom. Their primary role is to guide and direct learners through the learning process. और इसमें गाइड करता है लर्निंग प्रोसेस के थ्रू, जो भी प्रोसेस होगा उसमें गाइड करता है एक्सपर्ट यानी टीचर स्टूडेंट को। Students are viewed solely as the respecter of knowledge and information. Information provide करने का काम करता है। पर्सनल मॉडल होता है। Teachers who operate under the personal model, personal model के थ्रू अप्रोच अप्लाई होता है यहाँ पर। Style are those who lead by example, demonstrating to students how to access and comprehend, यानी कैसे पढ़ा, कैसे स्टूडेंट को पढ़ना है, खाली उसको लेक्चर करेगा, डेमोन्स्ट्रेट करेगा, एग्जाम्पल देगा, दे के समझाएगा और अथॉरिटी में खुद रहेगा। स्टूडेंट जैसा पढ़ना चाहेंगे उससे मतलब नहीं है, स्टूडेंट से मतलब नहीं है उसको, स्टूडेंट को कैसे पढ़ाना है बस उसको पता है और उसी अकॉर्डिंग वो पढ़ाएगा। तो ये था आपका टीचिंग का सेंटर्ड, टीचर सेंटर्ड अप्रोच और आपका था स्टूडेंट सेंटर्ड अप्रोच। अगले क्लास में आगे क्लास करेंगे करेक्टरिस्टिक्स। तो आज का क्लास इतना ही रखते हैं। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कीजिएगा।